झाइक को कहानी समझ में नहीं आई हा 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 क्रिश, बस करो हसी मजाख्य करना है तो कहानी सुना के भी कर सकते है कहानी सुना के ? कौन सी ? क्रिश की फेवरिट कहानी जिसमें है एक बंदर बंदर ? हाँ लेकिन एकदम छोटे रोल में मैं शुरू करता हूँ, आज की कहानी है पंजाब की, जहां लोग बोलते है पंजाबी और करते हैं भांग रा बले, ऑ बले, औ शाब, शाब, शाब ये कहानी है शेर की पंजाब दे पुतर दी और पंजाब दी कोडी दी धर्मे की और डराने की चेर साव मन लो ए सारे बड़ा पेदे लक्षण ने तो अड़े पागने विच ओर अफ्तार अव नहीं रही मेरी गल सुनो जंगल छट देओ कोई छोटे मोटे काम विच चले जाओ और इंसान दा शिकार करो हाँ जी इंसान दा ना ते ओ हिरन या खरगोश जी तरा तेज पाग सकजेने और ना ही उना ते जंगली पैसा दी तरा जिंगों देने ओर तो अड़ी दोस्त ओ लोमडी उसको भी साथ ले जाना उसको भी मज़े आएगा इंसान दी अड़िया चूचने में आजी अजी जाना ते जड़ी तरा ते जुक भी सेज कर लो जान के ले टाएगा, आजीक आया है एल एल अस्सी जम के काम करना और खेत विछ ही रहना तो पहरदा खाना मैं खेते लेकर आवांगी फसल तैयार है उसके कटने विच देर नहीं होनी चाहिदी मैं पंजाब दा किसान मैं पंजाब दा हूँ शेर कटनी है फसल मैंनू बिना किये कोई गेर मैं जंगलंदा हो शेर कटनी है खाना है इंसान मुझे ज बिना किये कोई गेर झांच कोभना थाहल उता महतुंी पनिया कढ गूसरा नह थो तrau पिल्फजय जुशिए अपिल्ग कढ पहीं भादा तरल भादा अआ उे कढ दो कढ प्रसा हादा पुए तर्टल तरिप्το आकाईद और श होल्हती है पुपुपुए। पुफुछ करता süggог lo इनसान बहिरे नूल फकि aby कुँ क्युके क्यूंकि मैं शेयर है गां और तो इंसान तुसी कुछ होर नहीं खा सकते मेरी पत्नी दे बनाए सरसो दे साख दे चरचे तो पुरे पंजाब विच मशूर है तेरी पत्नी नहीं होए मैं उसको किसी और दिन खाऊंगा आज तेरी भारी है मेरा ओ ओ मतलब नहीं सी मतलब वतलब जड़ यार बड़ी भोग लगी है मेरी कल तो सुनो शेर पाशाओ मैं इन्ना दुबला पतला जहाँ मैं नू खा के तोड़ा पेटी नहीं बरेगा उससे अच्छा है मैं तौनू मेरी काय लाकर देंदा हूँ मोटी है चंगी है वड़ी वड़ी है तुसी उसनू खाओ तो नू मत जहा जाएगा यहाँ यहाँ तू बाग गया तो मैं नहीं पागा आँगा शेर जी वो उस पास से मेरा कार है बस मैं बस मैं हून जानदा हूँ और अपनी गय लेकर आनदा हूँ तो तुम्हें जावा जाओ वे लुक अगर तो वापस नहीं नाया तो मैं तेन्नू तेरी पतनी और तेरी गाय सबनू खा जावांगा समझे समझ कहा जी अब मैं जाओ और तेरी और तेरी ओए की होया शेर विच खेत है तो मैंने क्या कि मेरी गाय मैनू खा जाएगी है ने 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 खेत विच गाय नू का शेर नू खा मैनू छड़ दे यार एलो पाणी अब ठंडे दिमाग नाल कहो की होया खेत में शेर है उसने कहा विच खा जाएगा क्यों जंगल विच जान्दरोदा काल पड़ गया है क्या फिर मैंने उसनू कहा कि मैंने मात खा खोशियार हो तुसी मैं तो नू मेरी गाय देंदो तुसी उसनू खाओ रूखो तुसी तो मैं की करदा गाय दे दोगे तो दूद कित्थों आएगा दूद नहीं तो दही नहीं दही नहीं तो लसी नहीं लसी नहीं? ओई नहीं ते नहीं यार आय तो मैंने देड़ी नहीं लेकिन तुसी काम करो, तुसी खेत वापिस जाओ, कुछ यहाँ वहाँ दी बाते करके शेर नू व्यस्त रखो, तब तक मैं कुछ तर्कीब निकाल दी हाँ अगर मैं वापस नहीं गया, ते वो, ते नू, मैंनू, ते होर अपनी गायनू, सब नू खा जाएगा, मैं जावाँ खाओ तो अपनी गायनू लेकर ही जाओंगा बस उफ, तुसी अग्ये जाओ, पीछे पीछे मैं भी आन्दी हूँ लेकिन मैं जंगलता हूँ, राज्या, मैं जंगलता हूँ, शेर, खाणा है इंसान मुझे, विना किये कोई देर चलो भी मर गया, ये तो मर गया लगता है, आज यमराज ने ठान ली है कि इस किसान की जान लेके ही रहेंगे पहले वो शेर, और अब ये अजीब राक्षस, बस ये खतम हो गया क्रेश, त्रेश, आओ, ये बिचारे को इस राक्षस से बचाते है राक्षस, वो तो किसान की पत्नी है हाँ, बाल्टी बॉय, राक्षस के भेश में वापस चलें सच्ची? हाँ मैंनू कुछ जानी पेचानी खुश्बू आ रही है मैंने कल जो खाना खाया सी, कुछ वैसी ही है वैसी ही, लेकिन थोड़ी अलग भी है लेकिन कल मैंने जो शेर खाया सी, वो थोड़ा छोटा सी खाने विच मज़ा तो आया, पर पेट कुछ भर्या नहीं बड़ा मज़ा आएगा जब मैं वट्टा शेर खावांगा, वट्टा मज़ा क्यों, मज़ा आया तुम तो मानो चलो, घर चल दें लेकिन फसल सवेरे से तुसी काफी मेनत किती है थोड़ा रांग कर लियो लस्सी वस्सी पीलो फिर देखेंगे अरे लो मड़ी बाग, अपनी जान बचा नहीं तो, नहीं तो हो सानू, खा जाएगा तेनों पता है, मैं मरते मरते बचा हूँ तेनों पता है, मैंने क्या देखा पता है, पता है, किसान दी पतनी ओ कितों आ गई, अरे वो खेत वेच राक्षस है बहुत है लगता है, उमर दे साथ साथ तेरे दमाग दी रफ्तार भी तिमी हो गई है मैंने मेरी आखों से देखा है, मेरे कानों से सुनिया है, वो कोई इंसान नहीं सी ओ मैं भी वेख्या है, और सुनिया है होई बखवास बनकर, और भाग भाग के किते जाओगे जंगल वेच हाँ और क्या और खाओगे की हवा मेरी गल सुनो मैं वो किसान ते उस थी पत्नी नू पहले भी वेख्या उनके करते पिछे फें कियाओ या हड़ियां मैं बहुत चबाईयां नी सच ते नू की लगदा मैं रा देखदा बैठांगा शेर जी शिकार करणगे मैं हड़ियां चबावांगा मैंनू पुक्खे थोड़ी मरना है जाओ ते उस किसान दा शिकार करो मैं अनी मनता मैं अनी जाओ आंगा ते फिर मरो पुक्खे ठीक है लेकिन तेन्नो भी मेरे साथ जलना पड़ेगा चलो चल दिया फिर नहीं नहीं ऐस तरह नहीं तेर किस तरह हो मैं दिखाना हो तेन्नो किस तरह अब चल चलो बस हो गया हुना राम फसल भूल गये की ओ तेरी मर गया ते तू भी मर गयी और गाय해요 be अचेर नहीं देखा दो इंसान तो अपने दोज नु भी ले आया श्षी रोना दोना बंद करो लो म८री जी तथास्वा गया दे तथादक जवाब नहीं कल तुस्य मेरे लिए छोटा शेेर लाये सी ते आज इन्ना वट्टा शेर वो भी पूरा बांद के आज ते मैं पेट बरके खाना खावांगा लोम्री जी तुस्सी भी पेट बरके हड्या चपाओगे वा, क्या तरकीब निकाली, वा, वा, पंजाब दी कुडी, तुम्हारा जवाब नहीं, वा, वा तो इस कहानी से हमने क्या सीखा? मैं बताओ, बोलो बाल्टी बॉय इस कहानी से हमने सीखा कि जब शेर हमें खाने आए, तो हमें अपनी बीवी को बुलाना चाहिए एक डम सही बाल्टी बॉय, जब तुम्हें शेर खाने आएगा ना, तो ऐसे ही करना हा? चुप करो क्रिश, हमने ये सीखा कि अकल और होशियारी से हम किसी भी खत्रे का सामना कर सकते हैं ओए, ये तो मैंने सोचा ही नहीं अरे, बाल्टी बॉय, सोचने के लिए दिमाग की ज़रत होती है और वो तुम्हारे पास है ही नहीं, है न? क्रिश, बाल्टी बॉय का लिए नहीं